Guys, if you don't know Hindi, this video is also available in English. Link is in description. Now let's get started. So guys, already मैं तीन videos डाल चुका हूँ, बट एक मेरे को और इंपॉर्टेंट टॉपिक लगा, vendor lock in problem हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। ये बेसिकली आपका एक डिसएडवांटेज ही है गाइस। ओके, समटाइम्स एक सेपरेट क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लेते हैं कि define vendor lock in problem, दो या तीन मार्क्स में पूछ लेंगे जो भी। तो मैं आपको बताता हूँ, स्टार्ट करते हैं फटाफट से। एंड चैनल पर नहीं है तो मैं बताना चाहूँगा, बहुत सारे आपको पढ़ाई के videos मिल जाएंगे, Cryptography की पूरी playlist मिल जाएगी, Interviews में क्या प्रिपरेशन करनी है, बहुत सारे videos मैंने डाले हुए हैं और आपको बहुत सारी सर्विसेज मिल जाएंगी, तो आप जाके चेक कीजिएगा। Okay, and compiler design, engineering economics, बहुत कुछ डाला हुआ है, Java interview questions and all, linked list for interviews, तो जाके आप चेक कीजिएगा। नाउ फटाफट से हम स्टार्ट करते हैं। So basically vendor lock in problem है क्या? पहली बात तो ये एक डिसएडवांटेज है आपका cloud computing में, ठीक है। अब हम समझते हैं कि है क्या, पहले सिंपल भाषा में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि सपोज फॉर एग्जांपल कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, उसने सर्विसेज ले ली है सपोज किसी एक क्लाउड से, suppose for an example Microsoft cloud Azure से उन्होंने ले लिया, ठीक है, सर्विसेज ले ली। बट हुआ क्या यार, उनके उसके बाद वो सोच रहे हैं कि हम दूसरे क्लाउड वेंडर पे मतलब शिफ्ट कर जाते हैं ताकि मतलब हमको मतलब उनको चेंज करना है। तो जब वो शिफ्टिंग करते हैं ना यार, एक क्लाउड प्रोवाइडर से जब हम शिफ्ट करते हैं दूसरे क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर पे, तो काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं, राइट। क्या दिक्कत आती है हम आगे अभी सीनारियोज थोड़े बहुत डिस्कस करेंगे। तो उन सब दिक्कतें जो हमें आती हैं बेसिकली वही हमारी majorly vendor lock in problem होती है। It is not easy to shift from one cloud service provider to another, ठीक है, दिक्कत आती है। तो बेसिकली मतलब नॉर्मल सी अगर हम बात करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेशन देखते हैं। It is the situation where customers are dependent, that is locked in on a single cloud provider technology, ठीक है, जिसको भी उन्होंने जिससे भी सर्विसेज ली हुई हैं उसी पे वो डिपेंडेंट हो जाते हैं। And can not easily move in the future to a different vendor without substantial cost. मतलब ऐसे नहीं कि नहीं कर सकते हैं, आप चेंज कर सकते हो, बट यार उसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगती है, बहुत सारे एफर्ट्स लगते हैं। प्रॉब्लम्स क्या क्या आती है मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो बहुत सारी आपकी इशूज़ हो सकते हैं, टेक्निकल कंपैटिबिलिटीज़ नहीं हो सकती, हो सकता है अलग अलग हो, है ना, कंपैटिबल ही ना हो आपका सिनेरियो, और लीगल कंस्ट्रेंट्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती है। इसकी और भी सिंपल डेफिनेशन मैं आपको बताता हूँ। और सिंपल भाषा में अगर हम बोलते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन में face problem when transferring their services from one vendor to another. As different vendors provide different platforms and services, they can cause difficulty in moving from one cloud service provider, that is vendor, to another. ठीक है, तो मेन वो ये जो मैंने आपको बताया सिंपल भाषा में ये है, एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछते हैं तो आप सिंपली ये भी लिख सकते हो। एज सच मुझे कोई प्रॉपर वीडियो नहीं लगा यूट्यूब पर, that's why मैंने यार सिंपल से इस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ। And types of vendor lock in risk, मतलब रिस्क भी बहुत टाइप के हो सकते हैं, मैं आप यहाँ पे मैं दो या तीन रिस्क डिस्कस करने वाला हूँ। ओके, नाउ पहली बात तो ये कि डेटा ट्रांसफर का रिस्क होता है। डेटा ट्रांसफर का रिस्क भैया कैसे हो सकता है? अब सपोज हम एज्योर यूज़ कर रहे हैं तो उसमें सपोज हमारा जो डेटाबेस है उसमें डेटा स्टोर है, सपोज जैसा भी मतलब ऐसा हो सकता है कि इसमें डेटा जो स्टोर है उसका अलग पैटर्न है, और अगर मैं किसी और क्लाउड प्रोवाइडर पे सपोज अमेजॉन वेब सर्विसेज पे ए डब्ल्यू एस पे हम शिफ्ट कर रहे हैं अपना एप्लीकेशन को, तो हो सकता है कि यार उनके कुछ अलग आ, मतलब कंस्ट्रेंट्स हो कि हमारे को डेटा जो है इस फॉर्म में ही हम लोग स्टोर करेंगे, तो वो सारी चीज़ें मतलब कंपैटिबल ना हो आपस में, राइट। सो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। So it is not easy to move data from one cloud service provider to another. C S P is cloud service provider.
अ लॉट ऑफ क्वेरीज हो सकती हैं, जैसे कि who is responsible for extracting the data from the databases, है ना। अगर आपका माइक्रोसॉफ्ट एजोर पे आप यूज़ कर रहे हो तो पहले तो आपको सारी चीज़ें एक्सट्रैक्ट वगैरह करनी पड़ेंगी, वो सारा झमेला होगा, तो वो आपका सिनेरियो है। और, और ये भी नहीं पता कि in what format the data will be, किस फॉर्मेट में डेटा हमारा ऑलरेडी स्टोर्ड है और जो हम दूसरे प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं उस पर हमारा डेटा कैसे स्टोर होने वाला है, ठीक है। What will be the format of the new cloud service provider, एक आपका प्रॉब्लम ये हो सकता है। Now second one is guys application transfer risk. इसका एग्जाम्पल मैं अगर आपको समझाता हूँ दोस्तों, तो सपोज हमने माइक्रोसॉफ्ट एजोर है नॉर्मल सा, ठीक है, हमने उस पर कुछ सर्विसेज ले ली। ऐस, अब देखो ऐसा होता है कि कुछ सर्विसेज जो एजोर प्रोवाइड करवा रहा है वो ए डब्ल्यू एस में ना अवेलेबल हो, ठीक है, और जो ए डब्ल्यू एस में है वो हो सकता है एजोर में ना अवेलेबल हो। तो क्योंकि कोई प्रॉपर स्टैंडर्ड नहीं है यार उसका ना, तो मैं आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ। तो वही चीज़ सपोज फॉर एग्जाम्पल आपने एजोर में ले लिया अपनी प्लेटफॉर्म, आपकी जो भी एप्लीकेशन आपने होस्ट वगैरह कर दिया और एजोर को यूज़ किया हुआ है, और एजोर में यार आपने कुछ ऐसी सर्विसेज यूज़ कर ली, एग्जांपल आपने एजोर के डेटा एनालिटिक्स और बॉट सर्विसेज यूज़ कर ली जो कि ए डब्ल्यू एस में अवेलेबल ही नहीं है, है ना, ये सिर्फ स्पेसिफिकली एजोर में ही अवेलेबल है। तो जब आप शिफ्ट करते हो एजोर को ए डब्ल्यू एस में, मैं बस एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको, तो आपको वहाँ पे प्रॉब्लम्स आ सकती है क्योंकि आपके पास वहाँ पे ये वाली सर्विसेज होंगी नहीं, तो उसके लिए आपको अलग से कुछ या तो कोड लिखना पड़ेगा या फिर जो भी आपको मतलब इंतजाम करना पड़ेगा, तो वो सिनेरियो है। So if we build one application on a cloud service provider that leverages many of its offering, the reconfiguration of this application to run natively on another provider can be an extremely expensive and difficult process. क्यों होता है वो मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू ऑलरेडी समझा दिया। यही मैंने एग्जांपल लिखा हुआ है कि सपोज एक एप्लीकेशन है एजोर पे हमने बनाई हुई है और एजोर से हमने कुछ सर्विसेज ली हैं जो कि डेटा एनालिटिक्स और बॉट सर्विसेज है, एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो we will have to make a lot of changes to application, ठीक है, हमें चेंजेस करने पड़ेंगे क्योंकि अगर हमारी सर्विसेज ही नहीं प्रोवाइड हो रही है ए डब्ल्यू एस पे तो हमारी मतलब प्रॉब्लम होगी ना, that's why, because these services may not be there on और they can be different in other cloud service provider, ठीक है। वही एग्जांपल है जो मैंने आपको बताया, आप अपने अपनी भाषा में लिख सकते हैं एग्जाम में। Now guys जो मैंने आपको एग्जांपल लेके समझाया कि एजोर पे हैं और हम ए डब्ल्यू एस पे शिफ्ट कर रहे हैं और हमारे को प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अब ये प्रॉब्लम्स आती क्यों हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया reason for for this difficulty is lack of standard, ठीक है, कोई स्टैंडर्ड नहीं है कि हमारा मतलब ये सारे स्टैंडर्ड्स हर एक क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर को फॉलो करने ही करने पड़ेंगे। So there is lack of standard interfaces and open A P Is and every cloud service provider has their own standards. तो ये हमारी मेजर प्रॉब्लम है, that's why हमको ये प्रॉब्लम्स इश्यूज आ सकती हैं। अगली अगर हम बात करते हैं guys, there can also be an issue human resource knowledge risk. जैसे कि अब सपोज आपकी इंजीनियरिंग टीम है, जो भी आपके डेवलपर्स हैं वो माइक्रोसॉफ्ट एजोर पे काम करना जानते हैं, वो पाँच चार साल से काम कर रहे हो, तो उन्हें बहुत अच्छी नॉलेज हो गई है, नो डाउट है ना, पता चल गया कि यार हाँ ये चीज़ यहाँ पे, ये चीज़ यहाँ पे, फटाफट से हम लोग एप्लीकेशन तैयार कर सकते हैं क्योंकि हमारे को उस चीज़ में एक्सपीरियंस है। अब यार आप एजोर से अगर ए डब्ल्यू एस पे शिफ्ट कर रहे हो, आपको ए डब्ल्यू एस सीखना पड़ेगा, है ना, आपकी टीम को एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, सीखने में भी आपका एक्स्ट्रा टाइम लगेगा, प्लस आपकी एप्लीकेशन को एजोर से हम उसमें शिफ्ट कर रहे हैं तो आपका एक्स्ट्रा कॉस्ट भी आ रहा है एंड बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, right. So that is the scenario. तो वही चीज़ मैंने लिखी हुई है, if we are working with one cloud service provider, our team has to gain, our team has already gained a lot of knowledge about that, right, क्योंकि वो बहुत सारे टाइम से काम कर रहे हैं, that provides tool and configurations. But अब अगर हम मूव करते हैं दूसरे क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर पे, people will have to learn all the tools, implementation processes and so on, so this will take more time also. So एक ये भी आपकी प्रॉब्लम हम गिन सकते हैं। और भी होते हैं यार, मेजरली मैंने तीन लिख लिए हैं, बहुत हो जाएगा आप लोगों के लिए अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पूछते हैं तो। Guys link of my English channel is also in description, उसको भी सपोर्ट जरूर कीजिए, जाके सब्सक्राइब कीजिएगा। रेगुलर वीडियो अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram, सब चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन में, ओके। एंड जहाँ पे भी आप हो वहाँ पे आप फॉलो कर सकते हो। मेनली आपको रेगुलर अपडेट्स Instagram और टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, बाकी फेसबुक पे भी जनरली मिल जाती हैं, राइट। नाउ इंपॉर्टेंट playlist की अगर मैं बात करता हूँ, इस चैनल पे गाइस आपको क्रिप्टोग्राफी, नेटवर्क सिक्योरिटी के बेस्ट videos मिलेंगे इन हिंदी, English में भी डाले हुए हैं कुछ videos. कंपाइलर डिजाइन के मैंने लगभग तीस वीडियो डाले हुए हैं, इंटरव्यू प्रिपरेशन बहुत सारे videos आपको मिलेंगे, बीस से तीस वीडियो डाले हुए हैं। INFOSYS के videos बहुत सारे डाले हुए हैं कि क्या क्या उनके कॉन्टेस्ट होते हैं, कैसे उसमें जॉब ले सकते हो। Linked List for Interview डाला हुआ है, java Interview Series डाली हुई है, कंपाइल कंप्यूटर ग्राफिक्स डाला हुआ है, इंजीनियरिंग इकोनॉमिक्स डाला हुआ है, pointers, programming in C and so on, बहुत सारी चीज़ें मैंने डाली हुई हैं गाइज, राइट। तो आप जाके चेक कर सकते हैं, लिंक सभी चीज़ों की डिस्क्रिप्शन में। एंड नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड लाइक कीजिएगा वीडियो को। And that's it, thank you so much, take care, good bye, जय हिंद, वंदे मातरम।